दोस्तों आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो पिछले दो दिन से हमने दोस्तों वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि वाईफाई का बहुत इशू हो गया था, जिसको ठीक करने में मतलब लगभग पूरे दो दिन ही लग गए। तो इसलिए दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने नए तरीके से वीडियो बनाना शुरू किया, वाईफाई को कुछ चेंजेस भी किया है। तो चलिए यहाँ पर आ, बात करेंगे M C A friendship cup ODD के बारे में। तो ये लीग का जो पहला मैच खेला जाएगा आ, सेम ही आ, लीग नहीं दोस्तों, ये सीरीज कह सकते हैं आप, जो कि M C A friendship cup T twenty हुआ था जो जिस दो टीम्स के बीच, यहाँ पर वही दो टीम्स के बीच ओडीडी सीरीज होने वाले हैं। तो यहाँ पर उसका ही पहला मैच खेला जाने वाला है, जिसके बारे में हम मैच प्रीव्यू स्टेट्स ANALYSIS यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो दोनों टीम्स कौन कौन से हैं, मलेशियन स्टार्स मतलब इसके अंदर, इस टीम के अंदर जो नेशनल लेवल के प्लेयर्स हैं उन्होंने रहेंगे, और दूसरा रहेगा स्काई क्रिकेट क्लब, मतलब नेशनल लेवल के प्लेयर्स को छोड़ के बाकी जो भी है आ, उन्होंने यहाँ पर मिलकर एक उनके लिए एक टीम बनी है, तो आ, वो एक टीम रहेगा। तो ये दो टीम्स के बीच मैच होने वाला है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आ, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, हमारा telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों सुबह सुबह मैच है तो सुबह सुबह आपको ग्रैंड लीग टीम्स के लिए हमारा telegram channel ज्वाइन कर लेना पड़ेगा। वहाँ पर आपको फाइनल टिप्स मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ पर मैच होगी कल सुबह साढ़े सात बजे, same venue E Q M Y S D cricket oval Bangi में होगा। हल्की सी बारिश की चांसेस तो रहेगा ही रहेगा हमेशा के लिए यहाँ पे। और पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों, बेसिकली आप कह सकते हैं बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन यहाँ पर एवरेज स्कोर देखिए दो सौ पैंसठ एक सौ आठ, तो ऐसा क्यों है? एक ही वेन्यू के अंदर दो तरह की एवरेज स्कोर कैसे हो सकता है? तो इसलिए हमने लिख के रखा है दोस्तों, अगर एम एस की टीम पहले बैटिंग करे तो आप बिल्कुल मानिए कि दो सौ पैंसठ से भी ऊपर स्कोर जा सकते हैं, तीन सौ के ऊपर भी स्कोर जा सकते हैं। लेकिन अगर एससीसी की टीम पहले बैटिंग करे तो आप एक सौ आठ के अंदर ही स्कोर यहाँ पर एक्सपेक्ट करना, इसलिए हमने यहाँ पर दो नंबर्स को लिख के रखा है। जैसे कि आज के मैच prediction देख के भी आपको समझ जाना चाहिए, M S ninety percent winning chances, S C C ten percent winning chances. तो दोनों ही टीम्स के बीच आपको ऐसा ही विनिंग परसेंटेज मान के ही चलना पड़ेगा। तो दोस्तों दोनों ही टीम आपस में अभी तक कोई भी ओडीडी मैचेस नहीं खेला है। तो रिसेंटली जो जो T twenty O D D matches खेले थे उसका यहाँ पर बात हम लोग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए एम एस की तरफ से बात करें, प्रॉबल playing xi और एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर, साथ में यहाँ पर प्लेयर स्टैट्स के बारे में बताएंगे। सबसे पहले जुबाइदी जुल्किफाइल ओपनिंग कर सकते हैं मोहम्मद हाजी गईमन के साथ। देखिए वीरेंद्र सिंह कुछ कारण की वजह से चोट या फिर इंजरी कुछ कारण की वजह से यहाँ पर नहीं खेल रहा है, उसकी जगह यहाँ पर हाजी गाइमन खेल सकते हैं। जुबैदी जुल्किफाइल चौंसठ रन लास्ट इनिंग्स में और हाजी गाइमन ने तेईस रन बनाए थे। टी ट्वेंटी की बात करो दोस्तों, क्योंकि ये जो प्लेयर्स हैं इनके अभी रिसेंट में कोई ओडीडी स्टैट्स नहीं है। उसके बाद नंबर तीन में मोहम्मद आमिर अजीम बाईस रन, शाहिद अजीज ने यहाँ पर इकसठ रन मारे थे।
जो कि नंबर चार पे खेले थे, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर इस मैच के लिए भी लग रहा है। सारबिन मुनियांदी टीम के अंदर आए और सत्ताईस रन के साथ एक विकेट निकाले, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक लग रहा है इस मैच के लिए, क्योंकि ओडीडी में पूरे दस ओवर बॉलिंग डालेंगे, साथ में दोस्तों पाँच नंबर पर बैटिंग कर करें तो और भी बेहतरीन चॉइस बन जाएंगे। फितरी सम एक विकेट निकाले, असलम खान मलिक चार रन बनाए, तो ये टी ट्वेंटी सीरीज़ की पहले मैचेस से ही फॉर्म पे नहीं चल रहा है, तो इसलिए आप चाहो तो इनको ड्रॉप भी कर सकते हैं। रिजवान हैदर पाँच विकेट निकाले लास्ट मैच पे, विजय उन्नी एक विकेट दो विकेट दोनों मैच में तीन विकेट निकाले। इजात इद्रुस की बात करें एक विकेट निकाले, राहिम खान मलिक ने दो विकेट निकाले। बेंच के ऊपर वीरनदीप सिंह है, तो ये अगर फिट हो जाए तो ऑब्वियसली मैच के अंदर आ जाएगा इसी मैच के लिए खेलने, और कप्तानी के लिए सबसे बढ़िया चॉइस भी बन जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए एमएस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट चॉइस रहेगा। जुल्किफाइल, एम एस हाजी गामिन, आईमान, उसके बाद यहाँ पर सरबिन मुनियांदी, शाहिद अजीज, रिजवान हैदर, विजय उन्नी, इजात इद्रुस और रहीम खान मलिक। दोस्तों ये आठ प्लेयर्स है इंपॉर्टेंट चॉइसेस में, लेकिन आप बिल्कुल यहाँ पर दस एक नौ दो आठ तीन के कॉम्बिनेशन पर जा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं रहेगा। दूसरी टीम के बारे में अगर बताऊँ तो यहाँ पर देखिए एस सी टी फुंचिवा ओपनिंग कर सकता है रोहित इंडिका बंदा के साथ। फुंचिवा ने यहाँ पर लास्ट दो मैच में जीरो रन छः रन और एक मैच पर विकेटलेस गए, बॉलिंग करे थे। रोहिता इंडिका बंदा ग्यारह रन एक रन। तो इनके स्टैट्स के बारे में जितना कम बताए उतना ही सही रहेगा, क्योंकि आ, किसी भी प्लेयर्स का मतलब डबल डिजिट का स्कोर ही नहीं रहे। देविंदा I S number तीन पर बैटिंग कर सकते हैं, आठ रन बनाए लास्ट मैच पे। ससिंदु लसन रत्ना के विकेट कीपर सेक्शन पर रहेगा, जीरो जीरो दो मैच पर बिल्कुल रन नहीं बना पाए लास्टली जो दो मैचेस खेले थे। ई सना का प्रवीण अलविस एक रन आठ रन, तो थोड़ा बहुत कंसर्न रहेगा इनकी बैटिंग, मतलब थोड़ा बहुत बैटिंग कर सकते हैं, हमने जितना ऑब्जर्व किए देखे, लेकिन और भी सीखना इनको बाकी है, इसलिए आप चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हो। कैमोई ब्रायन कप्तानी करेंगे, रन्स नहीं बना पाए, विकेट्स भी नहीं निकाल पाए, मतलब क्या ही बोले। के चनु चनु का चतुरंगा तीन रन एक रन और एक विकेट निकाले, थोड़ा सा अच्छे चॉइस आपके लिए मिल सकता है ये। अकेला संदरवन बॉलर होके भी थोड़ा बहुत बैटिंग कर रहे थे यहाँ पर, जीरो रन अठारह रन किए हैं लास्ट दो मैचों में और एक मैच पर बॉलिंग करी, विकेट लेस चले गए। विनोद संदरवन जीरो रन सात रन, उसके बाद है धनुष फेरामुना रन जीरो रन सात रन, एक मैच पर बॉलिंग करे विकेट लेस गए। समील बंदार लगे रन नहीं बना पाए बिल्कुल, एक मैच पर बैटिंग मिली थी इनको। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एससीसी टीम की तरफ से कौन कौन से प्लेयर्स को आपको लेना चाहिए, मतलब दो से तीन ही होंगे, वही दो तीन के अंदर ही आपको पूरे टीम्स बनाना पड़ेगा। अगर आप रोटेशन भी करना चाहोगे तो आपको मलेशियन स्टार्स एमएस की जो टीम है उसकी तरफ से ही आपको रोटेशन करना पड़ेगा, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको उसी की तरफ से ही बनाना पड़ेगा। तो इसी टीम की तरफ से अगर आप देखोगे तो रोहित इंडिका बंदा है और चनू का चतुरंगा हमने रिकमेंड करूँगा आपको अखिला संदरवान। तो ये तीन प्लेयर्स के साथ ही आपको जाना पड़ेगा।
तो अभी देखिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट और common captaincy vice captaincy choice के बारे में बताएं तो वीरनदीप सिंह, रिजवान हैदर, शाहिद अजीज, जुबैद जुल्किफाइल। वीरनदीप सिंह को अभी भी हमने यहाँ पर रखा क्योंकि दोस्तों अगर खेल जाए तो इससे ज़्यादा कप्तानी के चॉइस किसी के पास भी नहीं रहेगा, मतलब परसेंटेज की बात कर रहा हूँ। यही आपके लिए डिफॉल्ट कैप्टनसी का ऑप्शन बनेगा इस मैच में भी, ओडीडी हो या फिर टी ट्वेंटी हो, कहीं पे भी वीरनदीप सिंह ही सबसे बढ़िया पिक मलेशिया की तरफ से रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग चॉइसेस की बात करें, विजय उन्नी, इजाज इद्रूस, फितरी से मोहम्मद अमीर अजीम, चार प्लेयर्स जिनको आप GL पर रोटेशन कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप आ, एक टीम पर इन चारों को पिक करोगे तो दूसरी टीम पर इनमें से चारों को ही ड्रॉप कर दोगे, तो बिल्कुल नहीं है। इन चार में से एक दो को ड्रॉप करके एक दो को पिक कर सकते हैं। तो ऐसा ही करके आपको जो है कॉम्बिनेशंस बनाना है ग्रैंड लीग के अंदर, तभी आपकी टीम अच्छी बन बन सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स ANALYSIS की बात। अब हम चलेंगे DREAM11 की तरफ, एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम पे, जिसका लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आप अभी जाकर लिंक के ऊपर क्लिक करिए और हमारे ऑफिशियल telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल जो टीम्स है वो आपको मिलेगी हमारे ऑफिशियल telegram channel पे, जिसका लिंक तो बता दिया, और आप target win fantasy league के टेलीग्राम पे सर्च करके वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो भाई लोग देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए आप अभी के अभी हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करिए। अभी चलते हैं आपको एक डेमो टीम बनाकर दिखा देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन की बात करें अभी तो देखिए वीरनदीप सिंह खेलेगा कि नहीं इसके बारे में कोई फाइनल इन्फॉर्मेशन नहीं मिले, लेकिन हमने यहाँ पर क्या करेंगे इसको लेके ही चलेंगे। अगर नहीं खेले तो ड्रॉप कर देंगे, कोई बात नहीं है। तो वीरनदीप सिंह रहेगा और शायद अजीज दोनों रहने वाला है। बाकी देखिए इंडिया का बंदा को आप ट्राई कर सकते हैं दूसरी टीम की तरफ से, आ, यही एक दो प्लेयर्स है जिनको आप ट्राई कर सकते हो, बाकी यहाँ पर किसी को लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों बैटिंग सेक्शन की तरफ देखोगे तो जुल्किफाइल रहेगा, ए फैस, अहमद फैस, उसी के साथ हमने यहाँ पर अकेला संद्रवन को पिक करेंगे। तो तीनों प्लेयर्स हो गए हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ देखें सरबिन मुनियांदी, रिजवान हैदर और फितरी सम और डी I S, चार को लिया। तो डी I S बहुत ही रिस्की है, हाँ मान रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा रिस्की पिक करना चाहिए क्योंकि दो से लेके तीन प्लेयर्स तो हमने दूसरी टीम की तरफ से लेना ही है। और देखिए अब बात करें बॉलिंग सेक्शन की, विजय उन्नी रहेगा, इज्जत इद्रूस, तो दोनों हो गए हैं, कोई बात नहीं है दोस्तों। नौ दो की कॉम्बिनेशन बन गए हैं जो भी हम बनाना चाहते थे। अभी सेव करके यहाँ पर आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में दिखाऊंगा, उसके बाद सेव करूंगा। तो देखिए वीरनदीप सिंह सबसे बढ़िया कैप्टनसी की चॉइस अभी भी है, लास्ट मैच नहीं खेले, उसके बावजूद भी यहाँ पर सबसे बढ़िया कैप्टनसी की चॉइस लेके बैठा है क्योंकि प्लेयर ही ऐसा है। तो उसी के साथ वाइस कैप्टन यहाँ पर हम बनाने वाले हैं रिजवान हैदर है, विजय उन्नी है, उसके साथ शायद अजीज भी है और जुल्किफाइल भी है। तो यहाँ पर हमने जाएंगे रिजवान हैदर के साथ।
क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पर डी आई एस या फिर शांतुरान इसके ऊपर रिस्क लेके बैठा है। तो सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाएंगे, प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे दोस्तों। देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन पर रहेगा वीरनदीप सिंह, सैयद अजीज दोनों है। बैटिंग की बात करें ए फाइव जुल्कीफाइल, अकीला संद्रवन तीनों बेस्ट बैटिंग। और ऑलराउंडर्स में देखिए सरविन मुनियांदी, फितरी साम, रिजवान हैदर, डी आई एस चार बेस्ट पिक। बॉलिंग सेक्शन पर विजय उन्नी, इजात इद्रुस दोनों रहेगा बॉलिंग पे। तो फिलहाल टीम का कप्तान बने हैं वीरनदीप सिंह, वाइस कैप्टन हमने बना कर रखा है रिजवान हैदर को। तो आप ग्रैंड लीग के लिए ट्राई कर सकते हैं इस कॉम्बिनेशन के साथ जुल्कीफाइल, सैयद अजीज, ए फाइज, मुनियांदी, डी आई एस और विजय उन्नी। तो डी आई एस को हमने इसलिए कहा क्योंकि दूसरी टीम की तरफ से ऑलराउंडर की जगह पर खेले, प्रॉपर ऑलराउंडर है। अगर ओडीडी में थोड़ा बहुत पचास रन के साथ एक दो विकेट निकाले तो आपके आसानी के साथ ग्रैंड लीग में यहाँ पर बहुत बढ़िया विनिंग दिला सकते हैं, इसलिए ही हमने बताया। तो इसके पीछे और कोई खास रीजन नहीं है। आप चाहे तो इनको बिल्कुल ड्रॉप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दस एक की कॉम्बिनेशन पर जाओ और आसानी के साथ सेफ टीम बनाकर खेल लो। तो फिलहाल दोस्तों ये रहेगा आपको लिए एक डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए। साथ में वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।